हेलो एवरीवन, मैं Dharmendra और मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आज के लिए है वो ये है कि अभी तक आपको जो कुछ भी हम समझाए हैं उसके आगे भी कुछ ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बस उसमें कुछ identity छुपे हुए हैं, उसको ढूंढ करके निकालना है और उसको A square minus B square के फॉर्म में लिखना है, उसके बाद उसको सॉल्व करना है, तब आपका जा करके आंसर आने वाला है। तो आज हम बिना किसी रुकावट के साथ अब सीधे डायरेक्ट टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक हमारा है थ्री बी, जो पिछले पिछले वीडियो में आपने देखा होगा उसका पार्ट टू था। इस वीडियो में आपको पार्ट थ्री मिलेगा और पार्ट थ्री में हम लोग कोशिश करेंगे कि थर्टी नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट कर ले, एटीन टू थर्टी, मतलब 19 से करवाना है। 19 उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन 19 तब पर भी हम बता देंगे, कुछ ही समय में बन जाएगा, तो 30 तक करवा देंगे। उसके बाद जो पार्ट फोर आएगा उसमें 40 तक और ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो जाएगा। और जैसा कि हम प्रॉमिस किए हैं कि आपको लाइट चैप्टर का जो टेंथ क्लास का है वो भी हम अपलोड करेंगे, वो कल जो है मे भी अपलोड हो जाएगा, उस पर काम चल रहा है, उसमें एडिटिंग बाकी है, एडिटिंग करके उसको अपलोड कर देंगे। तो हम लोग आइए 19 नंबर क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं, जो जो इंपॉर्टेंट होगा वो करवा देंगे, जो सिमिलर होगा वो आपके लिए छोड़ देंगे। कोशिश कीजिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बना सकते। क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, आपको पता चल रहा होगा इसमें क्या करना है। आपको हम पहले बता दिए identity के रूप में लिखना पड़ेगा किसी भी हालत में, तो हम उसके लिए हम क्या कर लेते हैं, A square plus two A B plus B square. आपको दिख रहा होगा ये वाला कि ये किस पर है, ए प्लस बी के होल square पर, ये मतलब ए प्लस बी का होल square करेंगे तो A square plus two A B plus B square, और यहाँ पर नाइन सी का square है तो इसको थ्री सी का होल square कर देंगे। तो आप देख सकते हैं A square plus B square हो गया। अब यहाँ पर आप आसानी से लिख सकते हैं ये पूरा ए हो गया और माइनस बी यानी कि थ्री सी, और ए प्लस बी पूरा ए हो गया और ये प्लस थ्री सी, ये आपका बनकर तैयार हो गया। हम लोग अगले ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखकर घबराना बिल्कुल भी नहीं है, क्वेश्चन बहुत ही आसान है। हम यहाँ पर क्या कर लेंगे, 108 किसी का भी square नहीं है और ना ही 3, तो यहाँ पर इन दोनों में से 108 का ए square और 3 इंटू बी माइनस सी का होल square से हम लोग 3 को कॉमन ले लेंगे। 3 को जैसे ही कॉमन ले लेंगे तो इधर बच जाएगा आपका 36 ए square और यहाँ बच जाएगा आपका बी माइनस सी का होल square. तो इस पर हम लोग square ब्रैकेट दे देंगे। अब जो है बात करते हैं तो 3, अब ये 36 अभी तक ए square है, इसको पूरा होल square करना है तो हम लोग सिक्स ए का होल square हो जाएगा, क्योंकि 36 किसका square है, 6 का, और यहाँ पर तो जैसा है बी माइनस सी का होल square वो ऐसे ही रहेगा। अब हम लोग बात करेंगे, अब आप आराम से कह सकते हैं A square minus B square, ये पूरा वैल्यू बी का वैल्यू कंटेन करता है, तो ए माइनस बी, अब ए जैसे ये वाला माइनस है तो यहाँ पर तो अंदर वाला जो हम ब्रैकेट हटा रहे हैं तो ये प्लस में आ जाएगा। आप लोग ये बेसिक चीज़ है आपको पता होगा। फिर सिक्स ए और प्लस बी माइनस सी, तो ये आपका बनकर तैयार हो गया, ये आपका आंसर होगा। हम लोग 21 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपको पहले बता चुके हैं कि क्या करना होता है, हम लोग को क्यूब में किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है। तो बच्चे ऐसा क्वेश्चन देखकर घबरा जाते हैं, तो घबराना नहीं चाहिए। हम इसको ब्रैकेट में ले लेंगे तो ये ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग देखिए ए प्लस बी का होल क्यूब और यहाँ पे ए प्लस बी वन टाइम है, यानी कि कुछ नहीं तो वन है, तो ए प्लस बी जो है आप कॉमन ले लीजिए। अब बच गया क्या, तो अब आपको बचता था ए प्लस बी का होल square, इधर बच जाएगा एक, देखिए ए प्लस बी दोनों से कॉमन ले लिए तो अब इधर तो square बच जाएगा होल square यानी कि टू टाइम्स, और यहाँ पर कुछ नहीं तो ये वन बच जाएगा। तो आप इसका भी वन का square कर सकते हैं क्योंकि ए square ये बन गया और ये तो ऐसा हो गया। चलिए तो अब हमारा ए प्लस बी हो गया यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए आप कि ये हो जाएगा आपका ए माइनस बी और ये हो जाएगा ए प्लस बी, तो ये आपका ये हो गया आपका आंसर। तो इस तरीके से 21 भी बन गया। अब 22 की तरफ बढ़, यहाँ पर भी एक identity छुपा हुआ है इसमें, उसी को ढूंढ करके निकालना है। इसको आप अगर देखिए यहाँ पर टू आ रहा है, टू ए बी, मतलब ये आपको तो याद ही होगा, ए और बी यानी कि ए का वैल्यू एक्स होना चाहिए और बी का वैल्यू वाई, तो हम लोग इसको ले लेंगे। तो इसको एक साथ लिख लेते हैं, x square plus y square minus two x y, यानी कि a square plus b square minus two a y, two a b और ये जेड square जैसा है वैसे ही रह जाएगा। चलिए तो ये दोनों तो ये पूरा सेक्शन अगर हम ले लेते हैं तो ये क्या बनेगा, एक्स माइनस वाई का होल square और इधर बनेगा जेड square, यानी कि ये पूरा ए square और ये बी square के formula बन गया। अब हम लोग क्या कर लेंगे, ए ये पूरा ए है और ये बी है तो ए माइनस बी और formula आपको पता ही है, और ए प्लस बी ये भी बन करके तैयार हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे 23 नंबर, 23 नंबर क्वेश्चन को देखिए, बहुत ही आसान है, इसको अरेंज कर लीजिए ग्रुपिंग, क्योंकि आपको दिख रहा होगा ए प्लस बी का होल square पे a square plus two a b plus b square, यानी कि एक्स प्लस वाई का whole square, x square plus two x y plus y square. और यहाँ पर भी हम लोग इसको जब ब्रैकेट के अंदर में लाएंगे तो ये प्लस जो है माइनस में हो जाएगा और ये माइनस जो है प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको ए माइनस बी का होल square पर बन रहा होगा, a square minus two a b plus b square. तो हम लोग यहाँ पर एक्स प्लस वाई का होल square हो गया माइनस ए माइनस बी का होल square. तो ये पूरा ए है और ये पूरा बी है, a square minus b square, तो ए का वैल्यू एक्स प्लस वाई हो जाएगा ए और minus a, a minus b, तो बी क्या है ए माइनस बी, तो यानी कि ए प्लस बी हो जाएगा ये, क्योंकि ये माइनस ब्रैकेट हटेगा तो ये क्योंकि बाहर माइनस है तो अंदर वाला माइनस प्लस हो जाएगा, तो बी हो गया। और यहाँ पर ए प्लस बी, ये पूरा बी और ये पूरा ए, तो देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये आपका बनकर तैयार हो गया। हम लोग अब 24 नंबर क्वेश्चन, 24 नंबर क्वेश्चन मार्कर हमको चेंज करना पड़ा क्योंकि उसका इंक जो है समाप्त हो चुका है और अभी हम इंक खुला नहीं होगा दुकान शॉप, और अभी हम वीडियो शूट कर रहे हैं तो जा भी नहीं सकते। चलिए तो इसी, इसी मार्कर से आज काम चलाएंगे। तो इसमें क्या है, इसमें भी identity छुपा हुआ, आप ध्यान से देखिए। इसको अगर पहले, पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, मैं स्क्वायरिक फॉर्म में लिख लेते हैं होल square में, फाइव एक्स का होल square हो जाएगा। अगर इसको आप तोड़ते हैं तो टू इंटू ए ए मतलब फाइव एक्स और अगर इसको बी मान लेते तो वन तो देखिए फाइव टू या टेन एक्स तो हो ही जा रहा है बिल्कुल, और ये वन का square हो जाएगा। तो ये इसको एक अलग सेक्शन में डाल दीजिए मतलब ब्लॉक में। और यहाँ पर क्योंकि वाई square तो इसको सिक्स वाई का होल square कर लेंगे। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर बन चुका है A square minus two A B plus B square, यानी कि ये ए माइनस बी का होल square है और यहाँ पर अब ये पूरा ए हो गया और ये बी, तो यानी कि A square minus B square, तो ए क्या है फाइव एक्स माइनस वन और माइनस सिक्स वाई, और दूसरा क्या है ए है फाइव एक्स माइनस वन अब प्लस सिक्स वाई, ये आपका आंसर हो गया। तो हम लोग अब ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ऐसे क्वेश्चन का बस एक ही कॉन्सेप्ट है, हमको पेयर मिलाते चलना है। तो यहाँ पर ए माइनस बी है तो इसमें तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते, कोई क्लू नहीं है, तो इसको जैसा है वैसे ही रहने दीजिए। यहाँ पर हम लोग इसको ब्रैकेट के अंदर में ले आएंगे तो A square minus B square हो जाता है। चलिए, तो अब ए माइनस बी तो जैसा है वैसे ही रहेगा, और यहाँ पर A square minus B square formula क्या होता है, A plus B into A minus B. तो अब हो चुका है। यहां से देखिए इस ब्लॉक और इस ब्लॉक में ए माइनस बी और ए माइनस बी दोनों सेम है, कॉमन है, तो हम इसको बाहर लिख लेंगे कॉमन फैक्टर ग्रुप में। अब इस तरफ तो ए माइनस बी कॉमन ले ली तो वन बच गया, और इस तरफ क्योंकि ए माइनस बी कॉमन ले ली तो ए प्लस बी, तो यानी कि हम प्लस नहीं लिख सकते, माइनस लिखना पड़ेगा हमको, क्योंकि क्योंकि ये प्लस जो है ब्रैकेट के अंदर में है। अब ब्रैकेट जैसे हटाए हैं तो बाहर में माइनस है, तो ये अंदर वाला प्लस भी माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से ये आंसर हो गया, इसका आंसर यही होगा। अब हम लोग ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। पहले ए बी को अलग कर ले, ए बी कहाँ पर दिख रहा है आपको, तो देखिए हम लोग पहले इस पर ध्यान देंगे। मान लीजिए इसको टू ए बी, यानी कि ए के जगह पर ए आ गया, बी के जगह पर सी आ गया, तो हमको सी square कहीं पर चाहिए किसी भी हालत में, तो इसमें सी square यानी कि हम लोग इसको हटाएंगे अलग और बाकी सबको साथ में लिखेंगे। तो चलिए लिखते हैं A square minus four A C plus four C square, इसको अलग ब्लॉक में रख देते हैं और माइनस बी square को अलग रख देते हैं। अब आप देख सकते हैं A square two A, A A तो ए ही रहेगा और बी, अभी ये देखिए बी पता बाद में पता चलेगा, बी को हम टू सी लिख देते हैं, अभी आपको बता देंगे टू सी क्योंकि ये टू सी का होल square हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ नज़र तो आ गया कि ये होल square ये माइनस बी square. अब दिख रहा A square minus two A B, यानी कि टू सी जो है बी के, और ये फोर है तो फोर किसका square है, टू का, तो यहाँ पर टू सी का होल square. अब जो है फाइनली ये आ चुका है ए माइनस टू सी का होल square और B square, A square minus B square. अब इसको हम लोग क्या करेंगे, ए ये पूरा ए है और ये बी हो गया, मतलब ए का वैल्यू है, ए नहीं लिखा हुआ, ए का वैल्यू है, और ये ए plus b. तो इस तरीके से आपका इसका भी आंसर आ गया 27 नंबर क्वेश्चन। 27 नंबर क्वेश्चन में तो ए और बी ही दिया हुआ है, यहाँ के, यानी कि यहाँ पर ए और बी के जगह कुछ और नंबर नहीं पुट करना पड़ेगा, यानी कि जो हम बोलते हैं वही रख लिखना भी पड़ेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर पहले हम इसको कर लेते हैं 9, क्योंकि 3 का square है तो इसको कर लिए। इस पूरे सेक्शन को आपको दिख ही रहा होगा क्या है, ये एक identity पे है, A square two A B और बी square, ऐसा identity आप कौन सा है ये पता चल जाएगा। तो ए square अंदर में आया, ये प्लस माइनस हो जाएगा क्योंकि बाहर माइनस है, टू ए बी और ये माइनस प्लस हो जाएगा क्योंकि बाहर में माइनस है। तो चलिए ये थ्री होल square और यहाँ पर A square minus two A B plus B square यानी कि ए माइनस बी का होल square है। तो A square minus B square हो चुका है, तो A minus A plus B हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि ये माइनस प्लस बन जाएगा ब्रैकेट हटते के साथ, बाहर में माइनस है। और यहाँ पर ए, हम पिछले वीडियो में इस बारे में एक्सप्लेन कर दिए, इसीलिए हम बार बार उस चीज़ को नहीं बताते हैं। A plus A minus B मतलब ए माइनस बी मतलब ये बी का वैल्यू पूरा कंटेन करता है और ये ए का, इसीलिए हम बोले हैं कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, और ये क्योंकि बी के जगह पर ए प्लस बी है तो इसीलिए ए प्लस बी लिखे। तो इस तरीके से 27 बन गया। 28 को देखिए, 28 को देखिए, इसमें क्यूब आ गया, प्रॉब्लम यहीं पर खड़ा हो जाता है। तो क्यूब नहीं रहने देना है किसी भी हालत में, हमको square करना है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि कॉमन ले लेंगे, एक्स square को कॉमन ले लेते तो एक्स माइनस फाइव हो जाएगा। देखिए इन दोनों में से ऐसा करेंगे और ये हम लोग ब्रैकेट में इसको ले लेंगे तो एक्स माइनस फाइव यहाँ भी हो जाएगा। बहुत ही ईजी है। अच्छा चलिए अब आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है कि अब हम यहाँ से, अब देखिए ये अलग ब्लॉक और ये एक अलग ब्लॉक है। एक्स माइनस फाइव को कॉमन ले लीजिए, कॉमन है कॉमन है, एक्स माइनस फाइव को कॉमन लिए तो ये एक्स square इस तरफ एक्स square बच गया है और इस तरफ माइनस वन बच जाएगा, यानी कि इसका भी square. अब ये एक्स माइनस फाइव हो गया और ये x square minus one square यानी कि A square minus B square यानी कि एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन यानी कि ए माइनस वन और A plus A mine A minus B और ए प्लस बी। तो ये आपका बन गया। हम लोग 29 के जो आपको दिख रहा है 29, ये थोड़ा सा सर घुमाने वाला है, लेकिन जब आप मन से पढ़ रहे होते हैं तो सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं, ये कथन है। चलिए तो इसको हम लोग मन से पढ़ते हैं, तो ये वन को वन ही रहने दीजिए, इसको हम अरेंज कर लेते हैं ए square प्लस बी। अब ध्यान दीजिए बाहर में माइनस है ना, अब हमको प्लस टू ए बी को इसके ब्रैकेट के अंदर में लाना है तो माइनस टू ए बी लिखना पड़ेगा। आप समझिए, आपको बताते हैं हम, चलिए हम सिंपल बताते हैं। ये अगर ब्रैकेट आप यहाँ पे हटा दे तो ये वाला प्लस क्या हो जाता, माइनस हो जाता, क्योंकि बाहर माइनस था, यहाँ भी वैसे ही होगा। अब, अब हमको क्या करना था कि ये वाला टू ए बी को इस ब्रैकेट के अंदर में लाना था, क्योंकि एक अलग ब्लॉक है, ये formula है ए माइनस बी का होल square का ब्लॉक है, तो इसको हम लोग बनाने के लिए तो प्लस टू ए बी को अंदर में लाए हैं तो माइनस टू ए बी लिखना पड़ेगा। अब अगर मान लीजिए ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ पर भी ये माइनस आ रहा था और यहाँ पर ये प्लस आ जाएगा क्योंकि बाहर माइनस है। अभी तक आपको समझ में आ गया होगा, ये वन square यानी कि ए square और ये ए माइनस बी का होल square बन जाएगा। अब आपको दिख रहा होगा A square minus B square, A ए मतलब वन और ये प्लस वन ए बी हो जाएगा, यानी कि ये ए और ये पूरा बी। और ये प्लस कैसे आया, क्योंकि ब्रैकेट हटाएंगे तो बाहर माइनस है तो अंदर वाला माइनस प्लस हो जाता है। अब देखिए one plus A minus B, problem solve. हम लोग अब थर्टी नंबर क्वेश्चन को देखिए, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, इसके बाद फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। थर्टी नंबर क्वेश्चन को देखिए, बहुत ईजी है, इससे पहले इस तरह का क्वेश्चन बता चुके हैं। यहाँ पर आपको देखते के साथ लग रहा होगा कि ए square होगा plus two A B plus B square, ये बी square, और यहाँ पर तो ये इसका वैल्यू है ही। तो हम इसको ए square कैसे बनाएंगे, तो देखिए ये पूरा होल square पहले करेंगे, थ्री ए का होल square ये होगा तो क्या हो जाएगा, जब इसको हम लोग square करेंगे तो थ्री नाइन ए square हो जाएगा, प्लस टू ए के जगह पर क्या पुट करेंगे, थ्री ए, और बी के जगह पर वन, और प्लस बी square यानी कि वन square, इसको एक ब्रैकेट में डाल दीजिए, square ब्रैकेट में, और ये सिक्स बी का होल square हो गया। ये सिक्स बी का होल square क्यों होगा, क्योंकि थर्टी सिक्स इसका square है, सिक्स का। अब चलिए ये आपको पता चल रहा होगा A square plus two A B plus B square, यानी कि ए प्लस बी के होल square, यानी कि ए क्या हो गया थ्री ए और बी क्या हो गया वन, और सिक्स बी का होल square. तो अब आपको दिख रहा होगा ये ए square बी है, ये A square minus B square यानी कि ए क्या हो गया और माइनस बी यानी कि सिक्स बी, और ए क्या हो गया थ्री ए प्लस वन और प्लस सिक्स बी। तो ये आपका आंसर हो गया। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में आगे क्वेश्चन के साथ। Thank you so much.